नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है DR LALIT KUMAR GANGELE और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं एक और क्रांतिकारी वीडियो में अपने चैनल के। सबसे पहले आपको नव वर्ष की हार्दिक बधाई। और जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, आज का जो शीर्षक है वो है P M S, patient management system. इसके वीडियो के बनाने के पीछे दो कारण हैं। पहला, मेरे सब्सक्राइबरों ने कई बार मुझसे ये सवाल करा है कि सर आप अपने पेशेंट का रिकॉर्ड कीपिंग के लिए क्या करते हैं। पहला था पहला कारण। और दूसरा कारण एक किस्सा। पिछले दिनों एक डॉक्टर साहब मेरे पास आए रोते हुए। अब वो किस्सा ये था कि वो अपना पूरा रिकॉर्ड कोई होम्योपैथिक सॉफ्टवेयर, रिपर्टराइजेशन सॉफ्टवेयर्स होते हैं, ज़्यादातर होम्योपैथ अपने पूरे पेशेंट का डाटा या तो रजिस्टर के ऊपर मेंटेन करते हैं या फिर वो अपना डाटा जो पूरा है उसको वो मेंटेन करते हैं कोई होम्योपैथिक रिपर्टराइजेशन के सॉफ्टवेयर में, जो कि उनकी हार्ड डिस्क पे, उनके पीसी पे या उनके लैपटॉप के ऊपर होता है। तो ऐसे ही एक डॉक्टर साहब आए जो पुराने दिनों में मेरा मजाक उड़ाया करते थे जब मैं रजिस्टर पे डाटा एंट्री करता था कि यार डॉक्टर साहब आप तो पुराने चक्करों में पड़े हुए हो और कोई मतलब नहीं है, अब देखो हम कितने मॉडर्न हैं और हम कितने बढ़िया, मतलब हमारे पास तो पीसी है, लैपटॉप है, हम उसके ऊपर पेशेंट का डाटा रखते हैं। और मैं उनको हमेशा बोला करता था कि मैं कंप्यूटर का बहुत बड़ा कीड़ा हूँ, मेरा बहुत शौक़ है कंप्यूटर। अब वो आप कैसे समझ सकते हैं कि आप अगर मेरे पीछे देखेंगे तो ये मेरा पीसी है, तो आप समझ सकते हैं कि मेरे को कितना ज़्यादा शौक़ है और मैं कितना बड़ा कीड़ा हूँ एक कंप्यूटर का। मैंने उनको ये बताया कि डॉक्टर साहब अपना डाटा ऑन क्लाउड रखो, पीसी पे मत रखो, क्योंकि कुछ होगा तो पूरा डाटा चला जाएगा। अल्टीमेटली यही हुआ। डॉक्टर साहब गए थे एक सेमिनार में, डॉक्टर साहब का बेटा उसके ऊपर खेला करता था गेम, भाई का गेम अटका, भाई ने सॉफ्टवेयर वाले के इंजीनियर को बुलाया, कंप्यूटर इंजीनियर को, कंप्यूटर इंजीनियर ने उठा के पूरा पीसी कर दिया फॉर्मेट। और डॉक्टर साहब रोते हुए आए मेरे पास, बोले डॉक्टर साहब यार जो आपने बोला था अल्टीमेटली वही हुआ, I lost my complete data. तो दोस्तों आज हम उसी बारे में बात करेंगे कि patient management system क्या होता है। तो जैसा कि अब आप अभी तक समझ गए हैं कि दो तरीके से हम लोग रिकॉर्ड कीप करते हैं। पहला तरीका है पुराना रजिस्टर के ऊपर, उसमें जो प्रॉब्लम है वो ये है कि आप जनरली homeopath प्रिस्क्रिप्शन इशू नहीं करते, या वो प्रिस्क्रिप्शन इशू करते हैं उसका एंट्री अपने रजिस्टर में रखते हैं। कुछ होम्योपैथ प्रिस्क्रिप्शन भी इशू नहीं करते, वो एक रजिस्ट्रेशन कार्ड इशू करते हैं। पेशेंट आता है, वो इंडेक्स में जाके उसका रजिस्ट्रेशन कार्ड से पेज खोलते हैं, वहाँ पे उसका डाटा एंट्री करते हैं। पर अगर वो प्रिस्क्रिप्शन भूल जाता है या फिर वो अगर रजिस्ट्रेशन कार्ड भूल जाता है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भूल जाता है, तो डॉक्टर को उस पेशेंट का डाटा निकालने में एट that time जब वो उसके पास आया है बहुत तकलीफ़ होती है, उसको मैन्युअली सर्च करना पड़ता है, उसमें टाइम और एनर्जी वेस्ट होती है।
और ऑनलाइन ऑनलाइन नहीं सॉरी मतलब ऑफलाइन पीसी पे डाटा रखने का तो एग्जांपल मैं आपको बता ही चुका हूँ। तो दोस्तों, क्या आप इन सारे प्रपंचों से बचना चाहते हैं और अपनी प्रैक्टिस के अंदर टेक्नोलॉजी का तड़का लगाना चाहते हैं? अगर हाँ तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। तो अब उस सवाल का जवाब जो मेरे सब्सक्राइबर ने करा कि डॉक्टर साहब आप कौन से patient management system को यूज़ करते हैं, तो दोस्तों मैं यूज़ करता हूँ practo.com के patient management system को। अब अपन आते हैं स्क्रीन पे। आप स्क्रीन पे गौर करेंगे तो ये यहाँ पे ये इसका होम पेज है practo.com का। मैं एक बार और खोल के बताता हूँ। मैंने इसको यहाँ से बंद करा, ये आया। अब क्योंकि मैं practo.com का ऑलरेडी पेड क्लाइंट हूँ तो यहाँ पे मेरा फ़ोन नंबर और मेरा पासवर्ड है और इससे मैं लॉगिन करता हूँ। और लॉगिन करने के बाद मैं यहाँ से अपने अकाउंट को के अंदर एंट्री करता हूँ। तो दोस्तों ये जो है ये मेरे क्लिनिक के होम पेज है, ये मेरे क्लिनिक के जो patient management system का होम पेज है। अब यहाँ पे क्या-क्या है पहले हम मोटे तौर पे देख लेते हैं। अब आप देखेंगे तो ये अगर मैं बैक जाऊँ तो ये देखिए, ये मेरे वो पेशेंट हैं जिनको मैंने पिछले ये शनिवार को मेरे पास जो पेशेंट थे ये उनका पूरा रिकॉर्ड है। उसके अलावा ये पूरा आप देख सकते हैं कि मैं अगर बैक जाता जाऊँगा तो ये मेरे पूरे पेशेंट्स का रिकॉर्ड है, ठीक है ना, कि मैंने कब कितने कहाँ कौन से पेशेंट देखे सुबह के टाइम पे आज, है ना। अब मैं टुडे पे आ गया, यहाँ पे सीधे मैं टुडे पे करूँगा तो मैं आज के स्लॉट पे आ जाऊँगा। ये देखिए ये आज का स्लॉट है, ये बज रहे हैं यहाँ पे 10 बजे से लेके ये 1 बजे तक, क्योंकि मैं 10 से 1 दिन में बैठता हूँ और शाम को मैं बैठता हूँ 6 बजे से 5:30 से 9। अब यहाँ पे मैं अपने पेशेंट की एंट्री करूँगा। मान लीजिए मेरे पास एक पेशेंट आया, अपन एक एग्जांपल लेते हैं। पहले हम इस होम पेज पे क्या-क्या है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पे मैं डेली के स्लॉट के अंदर मैं इसको व्यू कर सकता हूँ, मैं वीक के स्लॉट के अंदर इसको व्यू कर सकता हूँ, मैं मंथ के स्लॉट के अंदर इसको व्यू कर सकता हूँ। ये पूरा मंथली कैलेंडर है, समझ रहे हैं। ये वीकली करंट कैलेंडर है, ठीक है। ये वीक के अंदर Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ठीक है। और ये डेली कैलेंडर है, ठीक है। ये ये पर डे का है, ये सिर्फ आज का है, है ना, जनवरी 4 2021 मंडे, ठीक है। मैं इसको डिफ़ॉल्ट के ऊपर रखता हूँ, डे के ऊपर जाकर मैं वीक के ऊपर रखता हूँ जनरली, इसको मैं वीकली उसके ऊपर रखता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मेरे सारे पेशेंटों का डाटा आता जाएगा जो मैं ऐड करता जाऊँगा। अपन एक पे, पेशेंट को ऐड करके मैं भी आपको बताऊँगा। यहाँ पे होम पेज पे आएंगे तो ये है कैलेंडर का सेक्टर जो अभी खुला है, ये कैलेंडर है। इस कैलेंडर के ऊपर आने वाले पेशेंटों की हम एंट्री करेंगे, ठीक है, उनके आने के क्रम के हिसाब से। ये जो है ये अपन होम पेज के फीचर्स देख रहे हैं। अभी ये पेशेंट, अब ये पेशेंट का पूरा का पूरा, ये मेरा पूरा का पूरा इन्वेंट्री है जिसमें मेरे सारे पेशेंट हैं। अभी मेरे पास कितने पेशेंट हैं? दो हज़ार पाँच सौ छियानवे पेशेंट मेरे पास इस सॉफ्टवेयर में हैं। ये मैं लगभग दो से तीन साल हो गए इसको यूज़ करते हुए, ठीक है ना। तो ये मेरे पेशेंट हैं। अब ये पेशेंट का डाटा मैं कैसे एक्सेस कर सकता हूँ कि यहाँ पे मैं टाइप करूँगा, एक एग्जांपल लेते हैं अपन, मल्लिका बी, ठीक है ना। ये मल्लिका बी एक पेशेंट हुआ करती थी मेरे बहुत पहले, ये मेरा कार्डियक का एक केस हुआ करता था, ठीक है ना। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ये 19 अगस्त 2015 को ये लेडी तक मेरे पास आई है। उसके बाद she got almost cured पर, है ना, उसके बाद मेरे को इनका कोई इसके पास डाटा नहीं है क्योंकि उसके बाद ये मेरे पास आए नहीं है। ये देखिए यहाँ पे ये अब ये कंप्लीट प्रोसीजर जो है, ये कंप्लीट प्रोसीजर से डिफ़ॉल्ट पे खुलता है ये, मतलब मैंने उनसे कितना पैसा लिया, ये पूरा पैसा है उस ज़माने में जो मैंने लिया होगा, है ना। ये पेशेंट का प्रोफाइल है, ये प्रोफाइल के अंदर मल्लिका बी, पेशेंट आईडी वगैरह वगैरह, है ना। ये मैं अपन आपको बताऊंगा इसके अंदर आप क्या क्या, इसके अंदर वाइटल साइंस भी डाल सकते हैं, ये सब मैं अपन इसके बारे में बात करेंगे। ये पूरा क्लिनिकल नोट, काय का केस था भाई, myocardial infarction, ischemic heart disease, cardiac dyspnoea, cardiac dropsy, cardiac cough, left ventricular ejection, ये पूरे क्लिनिकल नोट्स और ऑब्जर्वेशन मैंने डाले हुए थे उनके। चेस्ट पेन और mild exertion, exertion at stool, urination and bathing वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है ना। इसके अंदर मैंने कुछ फाइल्स भी अपलोड करके रखी हैं। मैं आपको बताता हूँ कि मैंने कि होम्योपैथी का कितना ज़्यादा अच्छा रिजल्ट है। अगर आप देखेंगे इससे आपको ये भी पता चलेगा कि होम्योपैथी कार्डियक केसेस के ऊपर कितना अच्छा काम करती है। ये cardiac science centre department of cardiology Gandhi medical college का रिपोर्ट है ये कि लेफ्ट वेंट्रिकुलर इजेक्शन फ्रैक्शन इसमें 30 से 35 बता रहे हैं, अकाइनेटिक एरिया है, ठीक है ना। इसके अंदर हार्ट के ऊपर dilated left atrium and left ventricle है। प्लस जो दूसरी रिपोर्ट थी इसके अंदर और इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं, नहीं ये दूसरी नहीं है, ये पहली थी, ये है दूसरी, ठीक है ना। और ये देखिए इसके अंदर ये सब चीज़ें आ रही हैं, pericardial effusion at the maximum depth of one centimetre वगैरह वगैरह। उसके बाद rest findings are within the normal limit. तो ये हार्ट पेशेंट थी जिसको पेरिकार्डियल इफ्यूजन था और उसका हार्ट सिर्फ 35% काम कर रहा था। ये बात है दो जुलाई 2015 की, है ना। ये मेरे पास उसी दिन मैंने इनकी रिपोर्ट ली थी पुरानी, इलाज करने के बाद इनसे मैंने ढूंढवाई थी, और जब मैंने इलाज करा था उसके बाद इसका लेफ्ट वेंट्रिकुलर इजेक्शन फ्रैक्शन हो गया था 58%। तो देखिए कितना इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर है कि मेरे पास 2015 का रिकॉर्ड है, मतलब जिस दिन से आप इसको यूज़ करेंगे इसके अंदर आप अपने पेशेंट का पूरा का पूरा रिकॉर्ड रख सकते हैं।
ये जो सेक्टर है ये कम्युनिकेशन का सेक्टर है। कम्युनिकेशन मतलब practo.com का सॉफ्टवेयर अपनी तरफ से, practo जो कंपनी है, अगर आप इनके पेड क्लाइंट हैं तो वो आपके पेशेंट्स को मैसेजेस भेजती हैं। वो मैसेजेस एज अ रिमाइंडर जाते हैं कि भाई ये डॉक्टर अभी ज़िंदा है और ये फील्ड में है, तो अगर कोई पेशेंट आपका आपसे बहुत दिन तक किसी कारण से नहीं आ पा रहा है तो आपके मैसेजेस को देख के कहीं ना कहीं वो इनिशिएट होता है कि यार मेरे को ये समस्या हो रही है, मेरे को डॉक्टर साहब से मिलना चाहिए। तो ये हमको भी मैसेज भेजती है, पेशेंट को भी मैसेज भेजती है, और वो कब कब भेजती है ये अपन इसकी आगे बात करेंगे। ये रिपोर्ट्स देखिए, इस सॉफ्टवेयर के होते हुए आपको अपनी रिपोर्ट्स मतलब अपना फाइनेंशियल अकाउंटिंग करने की भी ज़रूरत नहीं है, ये सॉफ्टवेयर वो आपके लिए करेगा, ठीक है ना। ये अब मैंने कोड लैंग्वेज में ये, ये करेंसी डाल के रखी है क्योंकि मैं नहीं रिवील करना चाहता था कि आप लोगों को कि मैं कि, कितना क्या कमाता हूँ, और करना भी नहीं चाहिए ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे। तो ये क्या है, ये मेरे को मेरा पूरा इनवॉइस दिखाता है, ठीक है ना। ये मेरे को सब कुछ बताएगा कि भाई मेरे पास कितने नए पेशेंट आए, कितने फॉलोअप में पेशेंट आए, ठीक है ना। अब एक एग्जांपल रखते हैं कि हाँ, एक एग्जांपल ले लेते हैं कि मैं दिसंबर चल रहा है, दिसंबर की बात करते हैं ना, तो हम ले लेते हैं दिसंबर एक से जनवरी, नहीं हम ले लेते हैं दिसंबर एक से दिसंबर इकतीस के बीच में, ठीक है, है ना। ये हमको पूरा का पूरा डाटा यहाँ पे मिल रहा है कि भाई हमने इस एक महीने के अंदर कितना काम करा, कितने पेशेंट देखे, ये सब कुछ हमको पता चल रहा है। डेली इनवॉइस इनकम क्या था हमारा, हमने पर डे कितना कितना पैसा कमाया, ये हमको पूरे तीस दिन का पर डे का इनकम पता चल रहा है। मंथली इनकम हमारी क्या थी, तो वो हमको ये बता रहा है कि हमने मंथली इनकम में क्या करा, ठीक है ना। इसके अलावा यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है कि जिसके अंदर हम ये पता कर सकते हैं कि हमारे पास कितने पेशेंट नए आए, कितने पेशेंट हमारे पास फॉलोअप में आए, किसी एक स्पेसिफिक महीने में हमने कितने नए पेशेंट देखे, हमने उस महीने में कितने फॉलोअप में पेशेंट देखे, ठीक है ना। ये कुछ सेटिंग्स हैं, ये सेटिंग्स हैं, ये आपकी प्रोफाइल की सेटिंग है कि जो भी इसको यूज़ कर रहा है सॉफ्टवेयर को, वो अपने हिसाब से चीज़ों को थोड़ा सा कस्टमाइज़ आप कर सकते हो। तो दोस्तों हम वापस से आ जाते हैं कैलेंडर पे। तो ये हमने इस मेन होम पेज के अंदर क्या-क्या हमको मिल रहा है, हमने ये चीज़ देखी। अब हम आते हैं एक हाइपोथेटिकल पेशेंट ऐड करते हैं, मिस्टर एक्स वाई जेड, ठीक है ना। ये हमारे एक्स वाई जेड हैं।
मिस्टर लगा देते हैं ना, मिस्टर एक्स वाई जेड। तो मैंने इसको सेव करा तो ये सिस्टम ने मेरे को बता दिया कि this is a entirely new patient, क्योंकि इसकी एंट्री ऑलरेडी मेरे सिस्टम में नहीं थी, ठीक है ना। अब इसके प्रोफाइल में मैं गया, अब इसका मेरे को प्रोफाइल बनाना है, पेशेंट का प्रोफाइल क्या हो सकता है, इसका मैं यहाँ पे देखिए आधार आईडी ले सकता हूँ, इसका मैं सेक्स यहाँ पे डाल सकता हूँ, चलिए मैंने मेल डाल दिया, इसका मैं डेट ऑफ बर्थ ले सकता हूँ, या फिर इनकी मैं सीधे सीधे एज डाल सकता हूँ। अगर मैं डेट ऑफ बर्थ लेता हूँ तो जब भी इनका बर्थडे आएगा मेरा सिस्टम जो है वो इनको हैप्पी बर्थडे का मैसेज भेजेगा। ये सिस्टम के अंदर प्रावधान है और ये करता भी है। जब कोई त्यौहार आता है तो रैंडमली हमारे हज़ारों मरीज में से सैकड़ों मरीज़ों को ये उस त्यौहार के बेस्ट विशेष का मैसेज भेजता है। हम इस पर एनिवर्सरी डाल सकते हैं कि अगर इनकी हमने कोई इम्पोर्टेंट मैरिज एनिवर्सरी डाली तो इस पर भी इनको मैसेज जाएगा। ये किसके द्वारा मेरे को आया है इसका मैं रेफरल डाल सकता हूँ कि जस्ट डायल की प्रोफाइल से देख के आया या गूगल की प्रोफाइल से देख के आया मुझे, या practo की प्रोफाइल से, या फिर किसी पेशेंट ने रेफ़र करा, मैं ये तक डाल सकता हूँ, ठीक है ना। इसके अंदर मैं डाल सकता हूँ कि इनका फैमिली के अंदर इनका क्या रिलेशन है, कि अगर मिस्टर एक्स वाई जेड बैठे हैं तो वो भैया फैमिली के के अंदर क्या औहदा रखते हैं, अगर न्यूक्लियर फैमिली है तो वो पिता हैं या फिर ग्रैंडफादर हैं या क्या हैं, ठीक है। कॉन्टैक्ट डिटेल में primary mobile number, secondary mobile number, language का प्रेफरेंस की है, कौन सी लैंग्वेज प्रेफर करते हैं, लैंडलाइन नंबर, ईमेल एड्रेस, उसका पूरा एड्रेस। प्लस यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, यहाँ पे मैं इनकी मेडिकल हिस्ट्री भी डाल सकता हूँ कि अगर वो बुज़ुर्ग हैं, उनको साहब हो सकता है हाइपरटेंशन हो, उनको डायबिटीज़ हो, उनको अस्थमा हो, उनको और कुछ भी हो, मैं भी वो कार्डियक पेशेंट हो, तो अगर इसको मैं सेव कर देता हूँ तो ये इनकी हिस्ट्री मेरे को इनकी प्रोफाइल में दिखेगी। समझ रहे हैं आप? और मैं इस प्रोफाइल को कभी भी अपडेट करता हूँ, मेडिकल हिस्ट्री में इतनी बातें दिख रही हैं वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है। तो अब ये हो गया। ये है अपॉइंटमेंट का सेक्टर जिसके अंदर मेरे को एक सिंगल नज़र देख के पता चल जाएगा कि ये पिछले साल में कितनी बार आए। मैं अपने कुछ पुराने पेशेंट का डाटा इसमें आपको दिखाऊंगा कि ये किस तरह से इसके अंदर हर चीज़ दिखती है, ठीक है। तो ये अपॉइंटमेंट है कि हमको अपॉइंटमेंट की डेट तुरंत दिख जाएंगी कि भाई हमको पूरा डाटा नहीं देखना, हमको सिर्फ अपॉइंटमेंट्स देखना है कि भाई आप, आप, आप आज आ रहे हो, अगर उसने चलो हमको टपोला दे रहा है वो कि सर मैं तो बीच में आपके पास आया था, मैं सीधे अपॉइंटमेंट में जाके उसके ऊपर एलिगेशन लगा सकता हूँ कि भैया आप दो महीने से गायब हो, आप दो महीने पहले आए थे और आपकी प्रॉब्लम अगर बढ़ रही है तो उसमें मेरी गलती नहीं, उसमें गलती आपकी कि आप नहीं पहुँचे मेरे पास दवा ख़त्म होने के बाद, ठीक है। अगला जो सेक्टर है ये ई एम आर सिस्टम है। ई एम आर सिस्टम के अंदर ये यहाँ पे पहला है वाइटल साइंस। मैं इस पेशेंट के वाइटल साइंस ले सकता हूँ, इसकी पल्स क्या थी, इसका टेम्परेचर क्या था, इसका ब्लड प्रेशर सिस्टोलिक डायस्टोलिक क्या था, इसका वेट क्या था, इसका रेस्पिरेटरी रेट क्या था, ठीक है।
तो ये चीज़ मैं ले सकता हूँ वाइटल साइंस में, इतना डाटा मैं डाल सकता हूँ। प्लस इस डाटा की मैं चार्टिंग भी कर सकता हूँ। मतलब अगर मैं किसी लेडी का या किसी पर्सन का वेट का ट्रीटमेंट कर रहा हूँ तो मैं हर बार उसका वेट नापूंगा और वो वेट जब मैं इसमें डालूंगा तो ये मैं चार्ट वाले बटन पे दबाऊंगा, क्योंकि अभी अपन हाइपोथेटिकल एग्जांपल ले रहे हैं। तो अगर चार्ट वाले बटन पे दबाऊंगा तो एक चार्ट बन के आएगा कि भैया उसका इलाज के साथ कितना वेट रिड्यूस हुआ है, एक ग्राफ बनेगा, ठीक है। क्लिनिकल नोट्स, दोस्तों यहाँ पे क्लिनिकल नोट्स डाले जाते हैं कि अब मिस्टर एक्स वाई जेड मेरे पास आए थे, उनकी क्या समस्या थी, यहाँ पे डालना है उनकी चीफ कंप्लेंट क्या थी। उनकी चीफ कंप्लेंट को मैं एन नंबर ऑफ टैब में डाल सकता हूँ, ठीक है ना। जैसे कि मान लीजिए मैंने ये डाला, मैंने टैप करा, फिर मैंने ये डाला, फिर मैंने टैप करा, फिर मैंने ये डाला। तो यहाँ पे कोई लिमिटेशन नहीं है, आप देख रहे हैं यहाँ पे मैं कितना भी डाटा डाल सकता हूँ, कितने भी पेजेस, कितने भी लाइनें, एन नंबर ऑफ लाइनें। ये है ऑब्जर्वेशन, मैंने क्या ऑब्जर्वेशन देखा। बीइंग homeopath हम लोग कई चीज़ें ऑब्जर्व करते हैं, मैं भी मेरे को उसका मायाज़म समझ में आया हो, कॉन्स्टिट्यूशन समझ में आया, मैं वो सब यहाँ एंटर कर सकता हूँ अपने रिमाइंडर के लिए। इन्वेस्टिगेशन क्या कराए थे, उसमें डायग्नोसिस क्या निकला है, और कोई स्पेसिफिक नोट डालना हो पेशेंट को लेके। अब दोस्तों यहाँ पे ये जब क्लिनिकल नोट्स है तो यहाँ पे आप एक सेक्टर देख रहे होंगे, यहाँ पे ये क्या है, ये ये बहुत अच्छा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला सिस्टम जो practo वाले यूज़ करते हैं कि अगर मेरे को मान लो कोई ऐसी प्रॉब्लम है जिसको मैं एक शब्द में लिखना चाहता हूँ तो ये मैं यहाँ से भी चुन सकता हूँ कि एसिडिटी मैंने ले ली। अब एसिडिटी यहाँ पे कहाँ से आया, एसिडिटी ऐसे आया कि मेरे को कंप्लेंट सेव कम करनी पड़ेगी इसमें, तो ये मेरी एक छोटी सी इंडेक्स बन जाएगी। आप मेरी बात समझिए, जैसे कि ऐड अ न्यू कंप्लेंट करा मैंने, अब ऐड अ न्यू कंप्लेंट में चलो अपन क्या ले लेते हैं, घबराहट, ठीक है, मैंने इसको सेव करा तो ये घबराहट इस इंडेक्स में जाकर सेव हो गया है। अब मैं जब भी करूँगा तो ये घबराहट दिखेगा। देखिए जी एच ए बी मैंने टाइप करा, घबराहट आ गया। तो ये जो इंडेक्स है ये आपके हिसाब से आप जैसे ही सॉफ्टवेयर को यूज़ करना चालू करेंगे कुछ दिन में आप खुद बना लेंगे। कैसे बना लेंगे भाई, मेरे पास कंप्लेंट आई, मैंने उस कंप्लेंट को ऐड कर दिया, तो मेरे को यहाँ टाइप करने के बजाय मेरे को यहीं पे मेरे कुछ चीज़ें आ जाएंगी। जैसे एक्ने का पेशेंट आया, मैंने सीधे ये उठा लिया, अब मैं चलिए ये बंद कर देता हूँ, ये सब बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो गया। अब मैंने एक्ने का, अगर एक्ने का केस है मैंने सीधे एक्ने उठा लिया, स्टिफनेस ऑफ नेक का केस है, तो इस तरह से मैं यहाँ पे कंप्लेंट्स ऐड करता जाऊँगा। तो मेरा एक बहुत index over the period of time कि मैं तीन साल से इसको यूज़ कर रहा हूँ तो मेरा खुद का इंडेक्स ही बहुत बड़ा है यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा कंप्लेंट का क्लिनिकल नोट का सेक्शन, है ना।
क्लिनिकल नोट के बाद ये कंप्लीट प्रोसीजर, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये सॉफ्टवेयर उस पेशेंट के पैसों का भी हिसाब रखता है। मतलब मेरे को ये तक देखने की ज़रूरत नहीं है कि मेरे पेशेंट से मेरे को कितना पैसा आया, मेरे को कहीं कोई डायरी को कोई बही खाता मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है। अगर पेशेंट मेरे को पहली बार आ रहा है, मैंने उसका कंसल्टेशन के अंदर डालूंगा, क्योंकि भाई वो फर्स्ट टाइम कंसल्टेशन के लिए आया, मैंने 500 डाला और ये सेव करूँगा, यहाँ पे जाके ये सेव हो जाएगा। पर जब ये पेशेंट आगे आएगा मेरे पास तो यहाँ पे मैं इसको फिर सारी जो पेमेंट जाएगी वो सारी पेमेंट के अकाउंटिंग फॉलोअप में होगी, क्योंकि कंसल्टेशन के लिए आदमी फर्स्ट टाइम आता है, उसके बाद वो आता है फॉलोअप में। तो दोस्तों यहाँ पे ये मैं सारे ही आपको दिखाऊंगा कि पेशेंट के अंदर कैसा कैसा दिखता है ये डाटा जब पेशेंट बहुत दिन तक हमारे पास रहता है, ठीक है ना। ये फाइल्स, जैसा कि मैंने बताया, फाइल्स है, आप यहाँ पे फाइल्स को ऐड कर सकते हैं। मतलब कहने का है कि फाइल्स, जैसे कि upload a file, click here to browse the file, मतलब कोई पिक्चर मैंने अपने मोबाइल में उसके इन्वेस्टिगेशन की लेके अपने पीसी में डाल दूंगा, वो पिक्चर मैं यहाँ पे अपलोड कर सकता हूँ, ठीक है ना। ये आप समझिए कि मेरे पास सारे उसके इन्वेस्टिगेशन जो वो लेके आएगा उनकी सबकी पिक खरीद के मैं इस पर अपलोड कर सकता हूँ, जिससे, या फिर click here to use webcam, ये जो वेब कैम है जिससे अभी मैं राइट now shoot कर रहा हूँ, इससे भी मैं सीधा पिक्चर लेके इस पर अपलोड कर सकता हूँ। कई लोग पेशेंट आपसे मेडिकल सर्टिफिकेट की डिमांड कर डिमांड करते हैं, तो आप यहाँ पे मेडिकल सर्टिफिकेट जनरेट कर सकते हो उसका, ठीक है ना। Excused from duty, fit for light duty, proof of the attendance at the practice, ये सारी चीज़ें हैं। सोचिए कितना बढ़िया है। और प्रिस्क्रिप्शन, दोस्तों प्रिस्क्रिप्शन के अंदर बस यहाँ पे आना है उसी तरीके से कि ये जो आपको मेडिसिन इतनी दिख रही हैं यहाँ पे, ये सारी मेडिसिन मैंने तीन साल के अंदर इसके अंदर सेव करी हैं, ठीक है। कैसे सेव करी है कि अब मान लीजिए कोई एक मेरा बाल का पेशेंट आया, मैंने उसको जेबो रेंडी दी। अब ये देखिए जेबोरेंडी इस सिस्टम के अंदर नहीं है, इसलिए ये मेरे को नहीं दिखा रहा। अगर जेबोरेंडी होती तो वो दिखाता। तो अब मैं क्या करूँगा, ऐड ड्रग पे जाऊँगा, ड्रग में जेबोरेंडी है ना, ये मैंने क्यू में सेव करा कि भाई मैं मदर टिंचर में दे रहा हूँ इसको, इस दवा को, ठीक है। ये क्यू में सेव करा, ये आ गई मेरी जेबोरेंडी। अब जब भी मैं यहाँ पे टाइप करूँगा तो ये मेरे को जेबोरेंडी दिखाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे ड्रग ऐड होती जाएंगी, जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाएंगे आप ड्रग ऐड करते जाओ उसके अंदर, ठीक है ना। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है। और फिर over the period of time क्या होगा, एक दो साल बाद कि आप एक दो साल में जनरली बहुत सारी दवाएं यूज़ कर लेते हो अपनी इन्वेंट्री की, तो वो सब यहाँ पे आ जाएंगी। बस आपको यहाँ पे नाम टाइप करना है। जैसे कि अब मेरे को किसी पेशेंट को ब्रायोनिया देनी है या रस्टॉक्स देनी है, R H U S type करा, ये रस्टॉक्स दिखा रहा है, ये रस्टॉक्स उठा ली मैंने यहाँ से। इस तरह से ये प्रिस्क्रिप्शन बन जाएगा।
ठीक है ना। और इस प्रिस्क्रिप्शन के बनने के बाद मैं इसको प्रिंट आउट के रूप में पेशेंट को दे सकता हूँ। अगर कई पेशेंट होते हैं उनको रीएम्बर्समेंट होता है, तो बस मेरे को कुछ नहीं करना है, इसका एक प्रिंट आउट लेना है, वो भी मैं बताऊँगा कैसे लेते हैं। वो प्रिंट आउट लेना है और उसको एक बिल जो है बिल बुक में से बिल फाड़ना है और सील लगा के मेरे को देना है, वो he will get the reimbursement. तो दोस्तों आप जैसा कि देख पा रहे हैं ये कितना काम का सिस्टम है, ये बहुत ज़्यादा काम आ सकता है मेरे सारे प्रैक्टिस करने वाले बंधुओं के, ठीक है। अब इसका एक और इम्पॉर्टेंट फीचर वो ये है कि practo.com हमको एक और बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ देता है, जो कि देता है गूगल के ऊपर एक एक्सपोजर देता है। वो कैसे मैं बताता हूँ। मैंने अपना नाम टाइप करा Dr Lalit Kumar Gangele. अब आप क्या देख पा रहे हैं यहाँ पे, आप यहाँ देख पा रहे हैं W W W practo dot com, W W dot practo dot com पे मेरा प्रोफाइल बना हुआ है। ये प्रोफाइल को मैं क्लिक करता हूँ तो ये मेरा इन लोगों ने बीइंग पेड क्लाइंट मेरा एक प्रोफाइल बना के रखा है। और जनरली आप एक बात समझिए कि आपके एरिया में, जहाँ पे भी जिस शहर में जिस एरिया में आप रहते हैं, लोग आपको सर्च जब करेंगे या वो अपने एरिया में एक होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर को सर्च करेंगे तो वो डेफिनेटली practo.com पे आके इस वेबसाइट के थ्रू आपको मिलेंगे। मेरे को बहुत काम मिला है practo.com से, मेरे को बहुत काम मिला है practo.com ने मेरे को बहुत सहारा दिया है मेरी प्रैक्टिस के शुरुआती दिनों में। शुरुआती तो नहीं कहेंगे क्योंकि मैं तो 14-15 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ, ये मैं 3-4 साल से यूज़ कर रहा हूँ, पर इसके बाद मेरे को एक एक्सपोजर मिला है मेरे शहर में कि भाई हाँ मेरा एक प्रोफाइल है वहाँ पे, ये मेरे फर्म का नाम है अक्षरस होम्योपैथिक क्लिनिक, ये मेरा पूरा प्रोफाइल है। यहाँ पे पेशेंट मुझे रेटिंग भी देता है आके, लोग ये रेटिंग को भी देख के आपके आपसे कंसल्ट करने आते हैं। अब लास्टली वीडियो बहुत लंबा हो रहा है तो यहाँ पे हम अपने कुछ पेशेंट का डाटा देखते हैं कि वो पेशेंट का डाटा यहाँ पे दिखता कैसा है, ठीक है ना। चलिए अब मैं एक और एक कोई भी मैं एक पेशेंट उठा लेता हूँ यहाँ से। ये देखिए, ये मेरी एक पेशेंट है मिसेस नीता चिमोटे, तो ये उनका प्रोफाइल है, 31 ईयर्स फीमेल, इनका पेशेंट आईडी 971 है। मैंने बताया ढाई हज़ार से ऊपर पेशेंट है, तो ये लगभग यूज़ करने के एक आध साल बाद practo के स्टार्टिंग के बाद वो मेरे पास आई थी। ये इनके प्रिस्क्रिप्शन से इस तरह से ये प्रिस्क्रिप्शन सेव हो जाते हैं। इनका पूरा डाटा है मेरे पास सन 2016 से ले करके ये 2020 तक का, मतलब मेरे पास पूरा डाटा है। अब अगर इनको मेरे को प्रिस्क्रिप्शन जैसा कि बता रहा था प्रिंट करना है तो इस तरह से प्रिस्क्रिप्शन प्रिंट हो जाता है। बस मेरे को प्रिंट का बटन दबाना है, ये प्रिस्क्रिप्शन प्रिंट हो जाएगा, इन तक पहुंच जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद कर रहा हूं कि आप समझ पा रहे हैं और आप समझ गए हैं कि ये कितना काम का सॉफ्टवेयर है। अब लास्टली, अब मेरे से कई लोग सवाल करेंगे अगर मैंने ये नहीं बताया कि इसका सब्सक्रिप्शन कितने का है। दोस्तों मैं अभी जो सब्सक्रिप्शन यूज़ कर रहा हूँ, देखा ना आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन से आ जाते हैं, ये सब्सक्रिप्शन है।
तो यहाँ पे अलग अलग प्लान हैं, ये देखिए अलग अलग प्लान हैं इन लोगों के। वो मेरे ख्याल में एरिया के हिसाब से भी कई बार प्लान चेंज हो जाते हैं। तो ये जो मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ रे क्लिनिक मैनेजमेंट वगैरह वगैरह, ये चार साल का जो प्लान है वो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ में मिल रहा है। पर जो मैं अपना प्लान के बारे में बताता हूँ, मैं जो है यूज़ कर रहा हूँ उसको बोलते हैं क्लिनिक मैनेजमेंट एटॉम सॉफ्टवेयर। इसका मैं चौदह हज़ार रुपये साल देता हूँ। ये बेसिक सॉफ्टवेयर है, बिल्कुल बेसिक फीचर्स के साथ ये आता है और मैं इसका इतना पैसा देता हूँ। इसके अगेंस्ट में ये लोग मेरा पूरा डाटा को मेंटेन करते हैं, प्लस मेरे पेशेंट को टाइमली रिमाइंडर्स भेजते हैं, प्लस ये मेरे को गूगल के ऊपर एक विजिबिलिटी देते हैं। मेरे ऐसे कई डॉक्टर बंधु होंगे जिनको कोई भी, जिनका वेबसाइट से या फिर इंटरनेट से कोई ताल्लुकात आज की तारीख में नहीं है, पर अगर वो इसको यूज़ करेंगे तो वो गूगल के ऊपर उनकी एक प्रोफाइल बनेगी practo.com के अंदर, और लोग उस प्रोफाइल को देख के आप तक डेफिनेटली अप्रोच करेंगे, ठीक है ना। तो ये है पूरा practo सॉफ्टवेयर जो कि ऑन क्लाउड चलता है। ये मेरे पीसी पे नहीं है, इसको मैं कहीं से भी एक्सेस करता हूँ। मेरे घर पे लैपटॉप है, जब यहाँ का पेशेंट मेरे पास घर पे आता है मेरे पास उसका पूरा डाटा होता है। इनफैक्ट practo के पेड क्लाइंट के लिए इनका एक एप्लीकेशन भी है, practo एप्लीकेशन। उसके अंदर जितनी चीज़ें मैं इस सॉफ्टवेयर से कर सकता हूँ वो सब मेरे को यहाँ से दिखती हैं। मेरे को यहाँ पे पूरे पेशेंट दिखते हैं, मेरे को यहाँ पे मेरी पूरी फाइनेंशियल रिपोर्ट्स दिखती हैं, मेरे को अपने धंधे का परफॉर्मेंस दिखता है, किस महीने में कितना अच्छा परफॉर्म करा, तो वो सारी चीज़ें आप इससे भी एक्सेस कर सकते हो। एक और बहुत इंपॉर्टेंट फीचर, बिल्कुल बहुत लास्ट में, वो ये है कि जब मैं इस practo की एप्लीकेशन के अंदर कॉलर आईडी एक्टिवेट कर दूंगा और बंदा मेरे को कॉल करेगा जो मेरा पेशेंट है, तो दोस्तों मेरे को यहाँ पे उसका पूरा एक आईडी शो होगा कि ये आपका पेशेंट है, इसका आईडी इतना है, इसने आखिरी अपॉइंटमेंट यहाँ तक लिया था। तो सोच लीजिए ये कितना हाईटेक सॉफ्टवेयर है, आप इस बात को समझ सकते हैं। और डेफिनेटली ये आप लोगों की प्रैक्टिस में आगे जाकर चार चांद लगाने वाला है। तो दोस्तों बहुत लंबा हो गया वीडियो, आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में मुलाकात बहुत जल्द होती है। नमस्कार।